यमराज के दरवाजे पर दस्तक होती है जब यमराज में बाहर देखा तो एक छोटा बच्चा अपनी बिल्ली की जान वापस मांगने आया है क्योंकि अभी कुछ देर पहले ही यमराज में उसकी बिल्ली की जीवन रेखा को काट दिया था क्योंकि उसका टाइम पूरा हो चुका था ये बच्चा चाहता है कि इसकी बिल्ली इसे वापस मिल जाए ये अपनी बिल्ली से बहुत प्यार करता है बच्चा देखता है कि यमराज के घर में इस दुनिया के बहुत से लोगों की जीवन रसी लटकी हुई है तबी ये बच्चा दोड़ता हुआ यमराज के घर में जाता है और सभी रसीयों के साथ खेलने लगता है यमराज को ये सब देखकर बहुत गुसा आता है और वो इस बच्चे की जीवन रसी को काटने का डिसाइड करते है यम्राज बच्चे की जीवन रसी के पीछे भागने लगते है पर तभी बच्चा देखता है कि उसकी बिल्ली की फोटो पर क्रोस का निशान बना हुआ है और उसकी जीवन रसी कटी हुई परी है यम्राज बच्चे की जीवन रसी को काटने वाला ही था पर तबी बच्चा यम्राज की जीवन रसी पर चाकू रख लेता है और रसी को काटने की धमकी देने लगता है यम्राज को भी मजबूरी में बिल्ली की जीवन रसी को वापस जोड़ना पड़ता है जिससे बच्चे की बिल्ली वापस आ जाती है, बच्चा भी बहुत खुस हो जाता है, और अपनी बिल्ली लेकर चला जाता है, अब क्योंकि यम्राज ने इस संसार के नेमों को तोड़ा है, इसी लिए इन्हें इस काम को छोड़ना परता है, बैसे आप सबसे ज्यादा प्या करके जरूर बताना